हेलो चिल्रन आज हम लोग करने जा रहे हैं फाइन आर्ट्स में CBST Class 12 की Modern Painting Modern Painting का नाम है Mother Teresa Mother Teresa के बारे में तो हम सब लोग जानते हैं उसमें कोई ऐसी बात नहीं है जो उन्होंने जो काम किया है उसके बारे में कोई नहीं जानता हो तो इसलिए उनको समझना उनकी printing को समझना और जादा आसान हो जाएगा और जहां तक syllabus का सवाल है syllabus जैसे कि हमेशा हम दिखाते हैं तो unit 1 के जितने भी topics हैं सब हम लोग पहले ही cover कर चुके हैं अगर आपने अभी हम लोग को जोईन किया है तो आप हमारा जो बाद में एंड में आपको जो लिंक दिखाई देगा आप लिंक में जाके हमारे ये टॉपिक्स आप देख सकते हैं समझ सकते हैं और जान सकते हैं आगे जो unit 2 है वो भी पूरा हो चुका है अब हम लोग आते हैं unit 3 में unit 3 का जो A and B है ये पूरे हो चुका है Bengal School of Painting का अब हम लोग आएं modern print में राम vanquishing the pride of ocean हो चुका है mother and child हो चुका है healthy grinders हो चुका है अब हम लोग कर रहे है Mother Teresa Mother Teresa किसकी painting है M.F.Husain ये भी बहुत famous painter है इनका नाम आप सब लोग जानते होई अब अगर ये देखे Mother Teresa तो ये जो painting है इसमें आपको symbolic figures बने होएं symbolic figures का मतलब है कि इसमें आप नाक नक्ष या फिर body के आप जो हाथ पैर ऐसे आप clarity से नहीं देख सकते हैं लेकिर अगर आप जो देखेंगे आपको देख के पूरा पूरा जो theme है वो आपको एकदम clear हो जाएगी कि आखिर इसमें पेंटिंग में जो painter है वो क्य order होता है blue रंग का वो यह जो साडी है उसी से signify हो रहा है कि यह mother Teresa है और उनके साथ उनके कोई और भी sister बैठी हुई है साथ में और यहां पे बगल में भी कोई बैठा हुए है तो यह इनके जो lap में इनकी गोद में एक बच्चा है इनके इनकी गोदी में भी कोई फिगर ल अगर जैसे कि mother Teresa उसको आश्रिवाद दे रही हूँ अगर जो mother Teresa का painting आये तो आप कैसे करेंगे हमेशा की तरह जैसे कि आपको बताया है कि यह जो पांच जो चीजें है इनको आप लिखना कभी भी मत भूलिएगा अगर आपको painting का कुछ भी लिखने के लिए आए तो name क्या mother Teresa artist कोने M.F. Hussain period 1997 AD medium watercolor school modern courtesy national gallery of modern art new Delhi तो यह जो चीजें है यह पांच चीजें तो आपको जरूर याद ही करनी पड़ेंगी क्योंकि यह जो चीजें ही इसलिए भी important होती है क्योंकि अब आपके जो 6 marker है जो कि starting में ही आते हैं जो A section में आ रहे हैं जो 6 marks के जो कोशन है जो कि किसी भी तरीके से पूछे जा सकते हैं अब यह one mark question इसमें कैसे कैसे पूछे जा सकते हैं समझने की कोशिश करते हैं अगर उन्होंने बोला कि M.F. Hussain की कौन सी painting है जो कि modern school के अंडर में आती है तो आप लिखेंगे Mother Teresa या फिर अगर पूछा जाए कि Mother Teresa के artist कौन है तो आप लिखेंगे M.F. Hussain या फिर M.F. Hussain ने Mother Teresa को कौन से medium में बनाया है तो आप लिखेंगे water color या फिर M.F. Hussain जो artist है वो कौन से school को belong करते हैं तो आप लिखेंगे modern school तो यह जो questions है इस तरीके से यह आपके one mark question में पूछे जा सकते हैं अब जहां तक है subject matter subject matter जो Mother Teresa है अगर व जो ऐसे भी पता होना चाहिए इस उम्र में आके नहीं भी पता है तो आप इसको composition and subject matter से आप समझ के आपको सबथा चल जाएगा Mother Teresa is recognized all over the world for her selfless service to the poor Mother Teresa is known to her whole wish for her में जानी जाती है क्योंकि वो निस्वार्थ जो काम है वो गरीबों के लिए करती आ रही है Now she can be recognized by her dress and her love for children तो उनको पहचानने के लिए सिफ उनके जो कपड़े जो ट्रेडमार्क कपड़ा था उनका जो सपेद रंकी सारी और नीले रंका बॉर्डर उसी से ही उनको पहचाना जा सकता है उनका जो बच्चों के लिए प्यार था उससे भी उनको पहचाना जा सकता है तो ये subject matter पे ये जो painting है ये जो बनाई गई है उनका ट्रेडमार्क सारी और नीसवाथ सेवा ये दिखाया जा रहा है इसमें तो Mother Teresa is in sitting posture, तो मतलब Mother Teresa is in sitting posture, और outline of her face can be seen, जो face का बस outline दिखाई दे रहा है, बस outline दिखाई दे रहा है, और कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है, she covers her head with white colored sari, with blue border, the sari is a uniform of sisters of orphanage and homes, run by Mother Teresa, तो जो क्या पहनी होई है, वो सफेद रंके sari, पहनी हुई है इसमें नीले रंग का बॉर्डर है और ये जो साड़ी है ये वहाँ की यूनिफॉर्म है जो मदर टेरेसा जो स्कूल रन करती है और्फनेश के लिए जानात बच्चों के लिए जो फुसकी वहाँ पे जितनी भी सिस्टर्स हैं इंक्लूडिंग मदर टेरेसा व और क्या है फेस एकदम काले रंग का है एकदम डाक रंग का है और दिस दन तो रिमूब अनी राशल आइंटिटी और शो यूनिवर्सल मदर होड इंट अलसो शो सेल्फलेस एजलेस परसन तो इसका ये इसलिए क्यों करा गया है इन्होंने कोई उसमें फीचर नहीं दिये क क्योंकि जो आर्टिस्ट है तो किसी भी रंग से किसी भी रूप से जो मदर टरेसर का जो नीस्वा सेभा है उसको वो बांधना नहीं चाहते थे वो उसमें कोई भी रेशल डिस्क्रिमिनेशन नहीं दिखाना चाहते है रेशल डिस्क्रिमिनेशन क्या होता है जब हम रंग क उस पर हम किसी के साथ भेदबाव करते हैं तो हम उसको बोलते हैं racial discrimination तो वो Mother Teresa को एक universal Mother की तरह है Mother जो सबकी माँ है ऐसा दिखाना चाहते हैं इसलिए उन्होंने उनको कोई भी उनको फेस में कोई भी रंग या फिर फीचर्स नहीं दिखाए हैं कि कोई ये बोल सके कि ये मेरी हैं ये मेरी हैं क्योंकि वो सबकी हैं इसलिए उन्होंने universal Motherhood को दिखाने की कोशिश करी है और उनको कोई भी फीचर्स और उनको नाक्ष ना देखे रंगत ना देखे उनना ये दिखाने की कोशिश करी है कि Mother Teresa एक निस्वत भाव से जो काम करने वाली महिला थी और उनकी कोई भी एज नहीं थी, वो कोई भी उम्र नहीं थी, हर उम्र में वो यही काम करती रही, वो एजलेस परसन थी, Now she is showing, holding a baby in her hand, और इनके हाथ में एक कोई बच्चा इनका हाथ में है, और हाफ सारी also shelters to other children, one is sleeping and lying on her lap and other is sitting, तो यह जो सारी है, यह सिर्फ एक ही कोदी अगर देखा जाए, तो यह अलग-ळग रूप दिखाए हैं, नहीं म Camele Da Teresa के, यह पहला रूप है, यह दूसरा रूप है, यह तीसर रूप है, यह सब मada Teresa के ही अलग-अलग भाव दिखाएं हैं, एक भाव में उन्हों दिखाया है कि उनके हाथ में बच्चा है, दूसरे भाव में कोई उनके पैर में लिटा हुआ है, तीसे भाव में कोई लड़की को ये शेल्टर दे रही है, तो जो इनकी साहड़ी जो फैली हुई है, ये दिखाई है कि यह एक के लिए नहीं, यह सब के लिए दयावान है, इनके दया सब के लिए आन को आती है, now the left palm appears to be blessing the family and assuring them, जो left palm है, यह ऐसा निकला हुआ है, जैसे कि दिखा रहा हो कि वाश्रिवात दे रहा है, और परिवार को बोल रहा हो कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, फिकर करने की बात नहीं है, अब color scheme इसका कैसा है, the colors dark brown, light brown are used more often by the painter, तो जो dark brown है और जो light brown है, उसके उन्होंने इस्तमाल जादा किया है painter ने, the contrast of white sari with dark background easily defines the character of Mother Teresa, जो white sari को जो उन्होंने black background में दिखाया है, उससे बहुत ही असानी से Mother Teresa को identify करा जा सकता है, तो इस तरीके से ये जो Mother Teresa का जो composition है, ये complete होता है, आपको अगर आपने अभी हमाई साथ जॉइन किया है, तो हमारा ये channel CBSC Class 12 Teacher Humanities को आप subscribe करिए, लाइक करिए, comment करिए, इसको join करिए, अपने दोस्तों को recommend करिए, इसमें सिर्फ fine arts का नहीं, आपको sociology, political science, history और English के भी आपको videos मिलेंगे, जिससे आप बहुत benefit कर सकते हैं, और इसी तरीके से आप पढ़ते रहिए, ये assurance हम आपको जरूर देते हैं, कि जिस तरह से ये, ये जो presentation, ये हर video में करा गया है, इस subject का, वो आपको कहीं और नहीं मिल सकता है, इतने clarity से, और हाँ, अगर आपने बस इतना ही, इतना लिख दिया, तो आपके marks कहीं भी नहीं जाएंगे, जाएंगे, और last video में आपको जो इसके खतम होने के बाद जो बनाएंगे, उसमें ये भी दिखाएंगे, कभी कभी कुछ ऐसे वे questions आते हैं, जिसमें समझ में नहीं आता कि इसमें क्या लिखा जाएगा, तो उनको कैसे उसका उत्तर देना है, ये भी आपको उसमें समझाया जाएगा, इसी तरीके से आप मेहनत करते रहें, अच्छे marks पाईए, best of luck